हजारी बाग के रॉमनोमी विश्विख्यात है और इसे लेकर प्रशासन ने भी तैयारियां कर ली हैं वहीं जिला प्रशासन लगतार रॉमनोमी रूट पे फ्लाग मार्च कर रहा है ताकि कोई भी कमी उन्हें दिखाई दे उसे ठीक किया जा सके इसी को लेकर देर रात हजारी बाग जिला प्रशासन की पूरी टीम ने फे से सडकों पे फ्लाग मार्च कर रॉमनोमी रूट का निरक्षन किया कुछ डीसी नेंसी साहाई और स्पी मनोज रतन चौथे ने साथ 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 सदी एम विद्या भूशन के साथ जीले के सभी वरी अधिकारी इस दोरान मौजूद रहे स्पी मनोज रतन चौथे ने बताया कि लगभग तैयारियां पूरी कर ली गई है और सुरक्षा की द्रिष्टी से जीला प्रशासन को मुख्याले से 5000 एक्स्ट्रा पुलिस बल दिया गया है रेपिट एक्षन फोर्स की कुछ कम्पनिया भी सुरक्षा के लिए तैनात रहेंगे और निकलने वाले जुलूसों पर ड्रोन कैमरा से भी निगरानी रखी जाएगी रामनोमी इस वर्ष 30 मार्श को है और हजारी बाग में जो एतिहासिक जुलूस निकलता है वो 31 मार्श के रात से निकलेगा और एक तारिक के शाम तको खत्म हो जाएगा तो जो रामनोमी से संबंध थाग रिया है उसका हम लोगों ने अल्ड़ी प्रार्म कर दिया हैं और जो forces प्रसियूप्त होते हैं अन्य जीलों से और मुख्यालय से उसके लिए हम लोगों ने नियोजन करना शुरू कर दिया है, cctv camera का installation हो, drone cameras की अवशक्ता हो, या अन्य जितने भी logistical issues इस रामनोमी में हम लोग को अवशक्ता पढ़ती है, उन सभी पे हम लोगोंने कार्य करना शुरू कर दिया है, और मुझे उम्मीद है पिछले वर्ष जिस प्रकार से बहुत शांत शांतिपूर्ण महोर से महोल में और भक्तिमय महोल में रामनोमी का ये त्योहर हम लोगोंने संपन कराया था, उससे भी और शांतिपूर्ण महोल में और भक्तिमय महोल में हम लोग इस वर्ष का भी रामनोमी का त्योहर मनाएंगे, रामनोमी इस वर्ष 30 मार्च को है और तिहांसिक जो जोडेत छोडे नहीं मजबूती ही हमारी पहचा चार धामों में से एक रामिश्वर धाम सहित तिरुपति बालाजी, कन्याकुमारी मदुरै, मामिनाक्षी देवी और श्री मलिकार्जुन जोतरलेंका जार्खन में सबसे कम दर पर सब परिवार दर्शन लाप का आनुपम अमसर संपर्क करें माकामा ख्याद धार्मिक रेल यात्रा केश्री नर्सिंग हों तहला तल्ला पिसका मोड राची